Exercise 7.5 का सॉल्यूशन देख रहे हैं। इस video को पूरा देखना। यहाँ पर दोस्तों हम अभी question नंबर 11 से शुरुआत करेंगे। यहाँ पर जो हमारा इंटीग्रेशन करने का मेथड है वो है आपका पार्शियल फ्रैक्शन द्वारा इंटीग्रेशन करना। तो बिल्कुल सिंपल है। यहाँ पर हम इसमें दो कंडीशन का ध्यान रखते हैं। पहली कंडीशन है दोस्तों कि आपका जो ऊपर का फंक्शन है उसकी डिग्री नीचे के फंक्शन से कम होनी चाहिए, ठीक है। तो यहाँ ऊपर के फंक्शन की डिग्री कितनी है आपकी वन है और नीचे के फंक्शन की डिग्री कितनी है, देखिए एक्स स्क्वायर गुणा एक्स यानी थ्री है। डिग्री क्या होती है, जो एक्स की मैक्सिमम पावर, ऊपर कितनी वन है, नीचे क्या है, ये आपका एक्स का पावर तीन मैक्सिमम है। तो ये पहली कंडीशन सेटिस्फाई करके उसके बाद दोस्तों आपको देखना होता है कि जो नीचे आ रहा है इसके और आगे आप फैक्टर कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं। यदि फैक्टर कर सकते हैं तो फैक्टर करो। देखो यहाँ पे हम फैक्टर कर सकते हैं। एक्स स्क्वायर जो माइनस फोर है इसको आप क्या लिख सकते हैं, देखिए फोर को लिख सकते हैं टू का स्क्वायर और एक्स माइनस टू गुणा एक्स प्लस टू, कहाँ से अपने A square minus B square बराबर ए प्लस बी गुणा ए माइनस बी के फॉर्मूले से। तो यहाँ पर ये आपके पास क्या आ गया, फाइव एक्स डी एक्स बटे एक्स प्लस वन गुणा एक्स माइनस टू गुणा एक्स प्लस टू आ गया, ठीक है। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है, आसान है। अब उसके बाद देखिए यह किस टाइप का है उसकी हम तुलना अपने इनके साथ करते हैं। तो ये किस टाइप का दोस्तों, इस टाइप का है, यानी ए के बटे में फर्स्ट, बी के बटे में सेकंड और सी के बटे में थर्ड फैक्टर को इस प्रकार से हम लिख देंगे। तो यहाँ पे इस फंक्शन को लिखो फाइव एक्स बटे एक्स प्लस वन गुणा एक्स माइनस टू गुणा एक्स प्लस टू बराबर A by x plus one B by x minus two C by x plus two, ठीक है। इन सबको मैंने लिख दिया है। अब उसके बाद मैं आपको जो ट्रिक बता रहा हूँ वो सबसे आसान ट्रिक है और अधिकतर कंडीशन में आपकी ये लागू हो जाएगी। देखिए ए का वैल्यू निकालना है तो हम इसके नीचे जो आपका फंक्शन आ रहा है इसको टारगेट करेंगे। टारगेट करके क्या करना है कि ये जीरो कैसे होगा उसको हम ध्यान से देखेंगे कैसे होगा। देखिए x बराबर माइनस वन रखने से ये जीरो हो रहा है, तो इस तरफ x बराबर माइनस वन रखो तो a बराबर आपके कितना आया माइनस फाइव। ध्यान क्या रखना है कि इसके नीचे जो हमने लिया है उसको छोड़ देना है, इस तरफ बाकी को लेना है। माइनस वन माइनस टू आपका माइनस थ्री, यहाँ पे माइनस वन प्लस टू आपका वन, माइनस से माइनस कैंसिल हो गया, यानी आपका फाइव बाई थ्री ए का वैल्यू आ गया। बी का वैल्यू की बात करते हैं, देखिए ये जीरो कब होगा जब x बराबर हम टू रखेंगे, प्लस का टू माइनस का टू जीरो होगा।
तो हम इस तरफ देखिए x बराबर टू रखते हैं तो ये आ गया टेन, और यहाँ पे हम इसके नीचे जो है उसको छोड़ेंगे, यहाँ टू प्लस वन थ्री, यहाँ पर टू प्लस टू फोर, तो कितना आ गया आपका ट्वेल्व है। ये आपका टू से कटता है फाइव बार, ये टू से कटता है सिक्स बार, यानी फाइव बाई सिक्स। अब सी की बात करते हैं तो यहाँ x बराबर आपका माइनस टू रखने से वैल्यू आएगा, तो इस कंडीशन में हम इसको छोड़ेंगे तो ये आ गया माइनस टेन, और यहाँ पर minus two plus one minus one, यहाँ minus two minus two minus four, minus गुणा माइनस आपका क्या होता है, माइनस मल्टीप्लाई माइनस प्लस होता है, तो यहाँ नीचे आपका जो प्लस हो गया तो वन बाई फोर कितना, सॉरी वन मल्टीप्लाई फोर कितना फोर, और माइनस टेन बाई फोर आपका कितना, ये दो से कटा फाइव टाइम, ये दो से कटा टू टाइम, तो माइनस फाइव बाई टू आपका सी का वैल्यू आ गया। इन वैल्यू को यहाँ पे उठा के पुट करो तो आपका five x, x plus one, x minus two, x plus two बराबर ए का वैल्यू फाइव बाई थ्री, नीचे क्या है एक्स प्लस वन है, बी का वैल्यू फाइव बाई सिक्स, नीचे क्या है एक्स माइनस टू, सी का value minus five by two, नीचे क्या है एक्स प्लस टू। ठीक है, ये आ गया। अब देखिए हमें इसका क्या करना है, बोथ साइड इंटीग्रेशन करना है। तो देखिए इसका इंटीग्रेशन मतलब इनका अलग अलग का इंटीग्रेशन। अब हम इंटीग्रेशन में जानते हैं कि वन बाई एक्स का इंटीग्रेशन आपका होता है log mod of x plus c. तो यहाँ पे x की जगह आपका क्या है एक्स प्लस वन है, तो इसका क्या आ गया log mod of x plus one. यहाँ देखो ये कांस्टेंट आपका फाइव बाई सिक्स इसको बाहर ले लिया, log mod of x minus two. यहाँ देखो फाइव बाई टू कांस्टेंट बाहर ले लिया, log मोड ऑफ आपका एक्स प्लस टू। तो उसके बाद लास्ट में हम सब क्या करते हैं, अपना answer चेक करते हैं कि हमने जो निकाला वो सही है या नहीं है। Five by three log x plus one plus five by six log x minus two minus five by two log x plus two, और साथ में हम क्या लेते हैं, एक कांस्टेंट लेते हैं। answer बिल्कुल सही है। तो मैं उम्मीद कर रहा हूं कि आपको समझ आया है। इसमें सबसे महत्वपूर्ण बात क्या है, एक तो है आपका ए बी सी का वैल्यू निकालना, दूसरी महत्वपूर्ण बात कि यहाँ पे इनमें से कौन से टाइप का फंक्शन उसका पहचान करना, यानी इसको पार्शियल फ्रैक्शन में कैसे तोड़ना है इसकी पहचान करना। अब बात कर लेते हैं दोस्तों अपने अगले प्रश्न। जो question है question नंबर बारह को ध्यान से देखिए, आसान से question है। इसमें आपको पहले दो कंडीशन को देखना है कि वो फॉलो कर रहे हैं या नहीं कर रहे। पहली कंडीशन क्या होती है दोस्तों, आपका जो ऊपर का डिग्री है वो क्या होना चाहिए, नीचे से कम।
होना चाहिए, लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं है, जो ऊपर का डिग्री है वो नीचे से ज़्यादा है। देखिए यहाँ x का मैक्सिमम पावर कितना है, थ्री, तो डिग्री थ्री, इसका टू है तो डिग्री टू। तो ऐसी कंडीशन हम क्या करते हैं, बिल्कुल सिंपल है, जो आपका ऊपर का है उसमें नीचे का डिवाइड करते हैं। तो मैं चलिए यहाँ पे डिवाइड करता हूँ, तो आपके पास क्या है, यहाँ x cube plus x plus one है, इसमें डिवाइड कर रहे हैं हम एक्स स्क्वायर माइनस वन का। तो ये पहला टर्म और इसका पहला टर्म लेते हैं, कितनी बार गया एक्स बार, एक्स का हम फिर इसके साथ मल्टीप्लाई करते हैं तो एक्स क्यूब और माइनस एक्स आता है, इसका चिन्ह चेंज करते हैं तो ये माइनस का प्लस का कैंसिल हो गया, ये प्लस का ये भी प्लस का, तो टू एक्स और ये साथ में आपका प्लस वन आ गया। देखो ये आपका क्या बन चुका है, रिमाइंडर बन चुका है। रिमाइंडर कैसे बना, इसकी डिग्री आपकी वन है और जबकि आपका इसका डिग्री टू है, यानी इसका डिग्री कम है, तो ये आपका रिमाइंडर है। तो यहाँ आप इसको कैसे लिख सकते हैं, देखिए x square x cube plus x plus one by x square minus one बराबर यहाँ कितनी बार गया एक्स बार, तो प्लस यहाँ आपका रिमाइंडर बाई आपका यह है, ठीक है। इसे इस फॉर्म में लिख सकते हैं, यहाँ पे इस फॉर्म में हम लिख के पुट करते हैं तो आपका आई बराबर क्या आता है, देखिए x plus two x plus one x square minus one, फिर इसका क्या हो रहा है पूरे का इंटीग्रेशन, ठीक है। तो पूरे का इंटीग्रेशन है तो यहाँ पे हम जानते हैं कि इनका अलग अलग इंटीग्रेशन लिख सकते हैं, तो ये लो मैंने अलग अलग इंटीग्रेशन लिख दिया, ठीक है। जब सम के फॉर्म में दो अलग अलग इंडिपेंडेंट फंक्शन है तो उनका अलग अलग इंटीग्रेशन के फॉर्म में लिख सकते हैं, ओके, इसमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए आपको। अब देखिए इसको हम I one मान लेते हैं, एक को आई टू मान लेते हैं, तो यहाँ पे आपका वेयर I one बराबर एक्स गुणा डी एक्स है, तो इसका हो गया x square by two plus c one, और आई टू बराबर आपका है integration of two x plus one गुणा डी एक्स बटे एक्स स्क्वायर माइनस वन है। तो यहाँ पे देखो नीचे फैक्टर करेंगे तो आपके पास x प्लस वन गुणा x माइनस वन आएगा, कहाँ से, आपके a square minus b square के फॉर्मूले से, तो ये इस प्रकार का आ गया। तो अब हम इसका पार्शियल फ्रैक्शन में तोड़ते हैं तो टू एक्स प्लस वन बटे एक्स प्लस वन गुणा एक्स माइनस वन बराबर a by x plus one plus b by x minus one आता है। अब इसको टारगेट करते हैं तो x बराबर माइनस वन रखेंगे तो जीरो आएगा, तो x बराबर माइनस वन रखने पर आपका a का वैल्यू आएगा। देखिए यहाँ माइनस वन रखा x बराबर, तो minus two plus one minus one, यहाँ पे इसको छोड़ना होता है, इसको लेना होता है, तो minus one minus one minus two यानी आपका वन बाई टू आ गया, माइनस से माइनस कैंसिल हो गया। अब बात कर लेते हैं हम किसकी, अपने बी की। ओके, ये ट्रिक आपके हर जगह काम आती है, तो इसको ध्यान से समझो। इसको जीरो करना है तो x बराबर मुझे वन रखना पड़ेगा, तो x बराबर वन रखते हैं, तो यहाँ देखिए वन रखा तो two multiply one two plus one कितना, थ्री आ गया।
अब इस कंडीशन में हम इसको छोड़ेंगे। यहाँ पे देखिए वन प्लस वन आपका टू आ गया, यानी थ्री बाई टू आ गया। तो अब हमारे पास ऑलरेडी ए का वैल्यू आ चुका, बी का वैल्यू आ चुका है, तो यहाँ इन वैल्यू को पुट कर देते हैं। तो आपका वन बाई टू और एक्स प्लस वन, यहाँ आपका three by two x minus one. अब दोस्तों इसका हम क्या करते हैं, बोथ साइड इंटीग्रेशन करते हैं। तो इसका इंटीग्रेशन का मतलब क्या है आपका, यहाँ पर ध्यान से देखो आई टू, तो इसको हम डायरेक्ट आई टू लिख देते हैं। और हम जानते हैं कि integration of one by x क्या होता है, लॉग मोड ऑफ एक्स होता है। यहाँ एक्स की जगह आपका एक्स प्लस वन है तो log mod of x plus one आ गया, और ये थ्री बाई टू यहाँ log mod of x minus one आ गया। ये आ गया आपका आई टू। अब है जो इसको दोस्तों इक्वेशन वन दे दो, इसको इक्वेशन टू दे दो, इसको साथ में एक सी टू ले लो और इसको इक्वेशन थ्री दे दो। फ्रॉम वन टू एंड थ्री हमें क्या प्राप्त होता है, देखिए आई बराबर I one plus I two है। तो I one का वैल्यू कहाँ से पड़ा है, देखिए इक्वेशन दो से पड़ा है। तो क्या है, x square by two plus c one है, सी वन को लास्ट में लिखते हैं। आई टू का वैल्यू क्या है, यहाँ ध्यान से देखो, आपका one by two log mod of x plus one three by two log mod of x minus one और साथ में आपका सी टू लिख दिया। अब जो आपका c one plus c two है इसको एक नया वेरिएबल ले लेते हैं, क्या सॉरी नया कांस्टेंट ले लेते हैं कैपिटल सी। ये बन गया आपका इसका सॉल्यूशन। तो मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि ये आपको आसान लगा है और मैं answer बोल देता हूँ आपको, प्रत्येक question का हम answer लास्ट में बोलते हैं। X square by two plus one by two log mod of x plus one plus three by two log mod of x minus one plus c. अगले question की बात करते हैं। देखो अगला question बिल्कुल सिंपल है, ये आपका चुटकी में सोल्व हो जाएगा, इसमें आपको ज़्यादा मेहनत नहीं करना है। ये थोड़ा मेहनत वाला question था। इसमें आपको दिया गया है two d x by one minus x गुणा वन प्लस एक्स स्क्वायर। करना क्या बिल्कुल सिंपल है, यहाँ पे इसको चेक कर लो, आगे फैक्टर नहीं कर सकते हैं तो हम डायरेक्ट अपना फंक्शन लेते हैं और फिर हम देखते हैं कि ऐसा कौन सा है जिसमें आगे फैक्टर नहीं कर सकते। ये वाला कंडीशन होता है जिसमें आगे हम फैक्टर नहीं कर सकते हैं, तो ये इस प्रकार से है जो टूटता है। तो ये वाला हम यहाँ पर काम में लेंगे। तो इसको क्या लिख सकते हैं, a by one minus x plus b x plus c by आपका वन प्लस एक्स स्क्वायर। ठीक है, अब ए का वैल्यू निकालना है तो x बराबर आपका क्या रखना, वन रखेंगे तो वन माइनस वन आपका जीरो आएगा। तो a बराबर देखिए क्या आता है, x बराबर आपका वन से, यहाँ पे इस समय इसको छोड़ना होता है, यहाँ वन का स्क्वायर वन प्लस वन, तो वन प्लस वन आपका कितना आ गया टू, यानी a का वैल्यू आपका वन निकल कर आ गया है। उसके बाद अगला जस्ट क्या काम करते हैं हम, x बराबर जीरो पुट कर देते हैं। X बराबर जीरो पुट किया तो देखिए यहाँ टू है, यह जीरो है तो यहाँ वन बचा, यह जीरो है तो यहाँ भी वन बचा, और यहाँ पर यह जीरो है तो a बचा, यहाँ पर यह जीरो है तो बी बी भी जीरो हो गया, और क्या बचा आपका c, और यहाँ यह जीरो है तो आपका केवल वन आया है। अब a का वैल्यू दोस्तों हम निकाल चुके हैं ऑलरेडी, कितना है आपका वन है। ठीक है, समझने की कोशिश करो। अब इस वन को इस साइड हम ट्रांसफर करेंगे तो आपका ये प्लस का है तो माइनस का हो जाएगा, यानी टू माइनस वन कितना आ गया आपका वन आ गया है। ठीक है, अब हम क्या करते हैं दोस्तों, x बराबर टू पुट कर देते हैं। तो यहाँ आपका वन माइनस टू कितना, माइनस वन, टू का स्क्वायर फोर प्लस वन कितना फाइव, ए का वैल्यू आपका वन है, वन माइनस टू कितना माइनस वन डायरेक्ट लिख रहा हूँ, बी का वैल्यू आपको पता नहीं है और एक्स का वैल्यू आपने टू पुट किया है, सी का वैल्यू आपको पता है वन है, यहाँ पे आपका फाइव आ गया। ठीक है, अब हम क्या करते हैं दोस्तों, हमें क्या चाहिए, यहाँ पे बी चाहिए, तो सबको है जो एक तरफ ट्रांसफ़र कर देते हैं। तो देखो बोथ साइड हम फाइव का मल्टीप्लाई कराएंगे तो यहाँ फाइव बट्टे का कट जाएगा, ये फाइव भी कट जाएगा, और फिर यहाँ क्या आ जाएगा आपका, देखिए माइनस साइन जो है ये ऊपर आ जाएगा तो माइनस का फाइव आ जाएगा। इस फाइव को इस तरफ लेके आएंगे तो ये क्या हो जाएगा आपका प्लस का हो जाएगा, और यहाँ देखो आपका क्या है वन, ये क्या हो जाएगा इस तरफ लेके आएंगे तो माइनस का, और जो इसके मल्टीप्लाई में वो इसके डिवाइड में आ जाएगा। ठीक है, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं, आसान है। देखिए यहाँ ये माइनस साइन जो है यहाँ जो आ रहा है टू के साथ, ये इस वजह से आ रहा है। अब देखो माइनस टू और माइनस वन कितना, माइनस थ्री और प्लस फाइव का है तो आपका कितना आ गया टू और बाई टू वन, यानी ए का भी वैल्यू वन आया है और बी का भी वैल्यू आपका वन आया है।
और यहाँ पे सी का भी वैल्यू आपके पास वन आया, यानी सबका वैल्यू वन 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 आया है। तो हम यहाँ पे पुट करते हैं तो देखो आपके पास क्या आता है, two by one minus x गुणा one plus x square one by one minus x, यहाँ पे x plus one by one plus x square और इसका इंटीग्रेशन मतलब इनका इंटीग्रेशन और इसका इंटीग्रेशन, ठीक है। ये वैल्यू आने के बाद आ, आपका अगला स्टेप क्या होता है, देखिए हम इसके बट्टे में इसके बट्टे में इसको अलग अलग लिख सकते हैं। तो यहाँ पे one minus x d x, x बट्टे एक्स स्क्वायर को देखिए पहले लिख देते हैं, अच्छा लगेगा, और साथ में डी एक्स। अब इसका तो आपका क्या हो जाएगा दोस्तों, देखिए वन बाई एक्स का क्या होता है, लॉग मोड ऑफ एक्स होता है और साथ में सी। यदि ये माइनस एक्स है, यदि एक्स आपका माइनस का है तो ये माइनस साइन यहाँ बाहर आ जाता है। तो यहाँ पे देखो एक्स क्या है आपका माइनस का है, तो ये माइनस साइन आपका बाहर आ जाएगा, बस इतना ही फर्क है। बाकी log mod of x minus x, sorry one minus x, और यहाँ पे इसका क्या आएगा, देखिए हम एक्स स्क्वायर प्लस वन जो है इसको टी मानेंगे तो क्या आएगा, टू एक्स डी एक्स बराबर डी टी आएगा, यानी एक्स डी एक्स बराबर डी टी बाई टू आएगा। तो इसका क्या बन जाएगा, एक्स डी एक्स को डी टी बाई टू लिखा, वन बाई टू को बाहर ले लिया, इसको हमने टी माना है, वन बाई टी का लॉग मोड ऑफ टी और साथ में वन बाई टू आ रहा है, और टी का यहाँ पर एक्चुअल मतलब क्या है आपका एक्स स्क्वायर प्लस वन है, तो ये हिस्सा आएगा। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ one by two log mod of x square plus one, ठीक है। अब इसका क्या होता है दोस्तों, हम डायरेक्ट फॉर्मूला जानते हैं कि टेन इनवर्स एक्स होता है one by x square plus one का, तो ये आ जाता है इसका solution minus log one minus x है या मोड है, तो इसको जो आप एक्स माइनस वन भी लिख सकते हैं, ठीक है। लेकिन कब लिखना है, यहाँ से सोल्व करने के बाद या यहाँ पर माइनस साइन बाहर लेंगे तो ये क्या बनेगा आपका एक्स माइनस वन बनेगा। तो आपके पास या तो यहाँ लिख दो या यहाँ पे माइनस साइन बाहर लेके लिख दो, या आप है जो जैसा फॉर्म में दे रखा उस फॉर्म में रहने देते हैं तो वो आपकी मर्जी है। साथ में आ रहा है आपका one by log x square plus one और यहाँ tan inverse x plus c, ये आ जाता है इसका आपका answer और जो कि एकदम करेक्ट निकल कर आया है। देखिए question नंबर चौदह तो बिल्कुल सिंपल है, ये तो एक प्रकार का दो चुटकियों का खेल है। तो यहाँ पे देखो ये किस टाइप का है, जिसमें आपका एक ही फैक्टर दो बार आया हो, यानी मल्टीप्लाई में, यानी किसी फैक्टर का स्क्वायर हो, तो उस कंडीशन में है जो हम इसको इस प्रकार से डील करते हैं। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, देखिए आपका Three x minus one by x plus two का जो स्क्वायर है इसको लिखेंगे a by x plus two plus b by x plus two का आपका स्क्वायर। ठीक है, अब देखो आ, यहाँ पे आपके पास क्या आएगी, दो इक्वेशन आएगी। एक इक्वेशन कैसे आ जाती है, x बराबर जीरो रखने से। ठीक है, x बराबर जीरो रखा तो यहाँ आपका ये जीरो हो गया, कितना आएगा माइनस वन, ये जीरो हो गया टू का स्क्वायर फोर, यहाँ पे ये जीरो हो गया और ये आपका टू आ गया, यहाँ पे ये जीरो हो गया टू का स्क्वायर आपका फोर, बोथ साइड फोर से मल्टीप्लाई करते हैं तो आपका two a plus b minus one आ गया। ठीक है, ये आ गया इक्वेशन नंबर वन। और दूसरा इक्वेशन आ जाएगा आपका x बराबर वन पुट करने से, या आप कैलकुलेशन छोटा करना चाहते हैं तो x बराबर माइनस वन पुट कर दो। ठीक है, माइनस वन पुट करने से देखिए यहाँ पे माइनस का थ्री और माइनस का वन कितना, माइनस का फोर आ गया। Minus one plus two one, one का स्क्वायर दोस्तों वन ही होता है, यहाँ minus one plus two, minus one plus two one, one का स्क्वायर यही होता है। तो ये आ गया आपका इक्वेशन दो। अब इक्वेशन आपके पास जो एक और दो है इनको सोल्व करना है, तो यहाँ पे आपके पास दो अननोन टर्म है और आपके पास दो इक्वेशन है, तो आसानी से सोल्व कर सकते हैं। कैसे, इक्वेशन टू माइनस वन कर दो, ये रहा टू आपका, और माइनस वन कर रहे हैं तो टू का क्या है माइनस फोर और ये माइनस आपका, ठीक है। तो यहाँ देखो आपका ये माइनस करेंगे अंदर हुआ तो ये भी माइनस का आएगा प्लस का आएगा, कैंसिल हो जाएगा। माइनस टू ए और प्लस का ए तो माइनस का ए आ गया। यहाँ देखो माइनस गुणा minus plus, minus four plus one कितना माइनस थ्री, वो साइड माइनस तो कैंसिल हो गया, ए का वैल्यू आ गया थ्री। इस ए की वैल्यू को इक्वेशन वन में पुट करते हैं तो देखिए आपका कुछ ऐसा आ रहा है, ये कितना है सिक्स, इसको यहाँ ट्रांसफर करेंगे तो ये प्लस का है माइनस का हो जाएगा, माइनस वन माइनस सिक्स कितना माइनस सेवन। ठीक है, अब ये वैल्यू यहाँ पे पुट करते हैं तो आपका three x minus one by x plus two का होल स्क्वायर साथ में है आपका डी एक्स। ए का वैल्यू आपके पास कितना निकल कर आया है, ध्यान से देखो थ्री निकल के आया है, तो three by x plus two यहाँ पे बी का वैल्यू माइनस सेवन निकल के आया है तो इस माइनस साइन को यहाँ ले लो, एक्स प्लस टू का होल स्क्वायर। और अब इसका देखिए इस साइड इंटीग्रेशन हो रहा है तो यहाँ पे प्रत्येक टर्म का इंटीग्रेशन होगा। और दोस्तों हमेशा ध्यान रखिए वन बाई एक्स स्क्वायर का इंटीग्रेशन क्या होता है, माइनस वन बाई एक्स होता है। ठीक है, तो यहाँ पे एक्स की जगह आपका क्या है, एक्स प्लस टू है, तो इसका क्या आ गया आपका माइनस, और ये पहले से माइनस पड़ा है तो गणित का नियम क्या है, माइनस गुणा माइनस आपका प्लस हो गया, यानी प्लस आ गया। X की जगह आपका x प्लस टू है तो यहाँ x प्लस टू आ गया, ओके। और आपका प्लस सी, यहाँ पे हम जानते हैं कि वन बाई एक्स का इंटीग्रेशन क्या होता है, log mod of x plus c होता है। तो यहाँ x की जगह आपका x प्लस टू है तो log mod of x plus two आ गया, तो ये आ जाता है इसका आपका सोल्यूशन। अब देखिए यहाँ पे ठीक है, आपको समझ आ गया कि ये सॉल्यूशन कर दिया, मैं answer बोल देता हूँ three log mod of x plus two plus seven by x plus two plus c. ये तो आपको समझ आ गया कि हाँ ठीक नहीं, इस तरीके से आपने कर दिया, लेकिन इसका प्रॉपर तरीका क्या है, प्रॉपर तरीका बताता हूँ। देखिए x प्लस टू को आप टी मानेंगे तो यहाँ आपका क्या बनेगा, और डी एक्स बराबर यहाँ क्या आएगा, इसका बहुत सारा डिफ्रेंशिएशन करने पर डी एक्स बराबर डी टी आएगा। तो यहाँ बन गया आपका डी टी और इसको टी माना है तो वन बाई टी का लोग मोड ऑफ टी और टी का आपका एक्चुअल मतलब क्या है एक्स प्लस टू, तो ये आ जाता है ऐसे। यहाँ इसको टी माना है तो डी एक्स की जगह आपका डी टी और बट्टे टी स्क्वायर, टी स्क्वायर का यहाँ अब ये फॉर्मूला लग जाएगा माइनस वन बाई टी और टी का आपका एक्चुअल मतलब क्या है ये है। तो ये रहता है दोस्तों इसका पूरा प्रोसेस। पंद्रह।